नमस्कार हिंदुस्तान मैं आपके साथ आर्जे पूलम शर्मा और आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान जिहां समाचार के विशेशंक में आपका स्वागत है विशेश उत्रों से आज पता चला है आज सुभा सुभा अर्विंद केजरिवाल आट बजे करीब जब अपने बातरूम में थे तो वहां वो अंदर फस गए बहुत जोर लगाने के बाद भी दर्वाजा नहीं कुला शुर मचाने के बाद उनके सिक्योरी गार्ड अंदर आए और उन्हों ने दर्वाजा तोड़कर उन्हें बाहार निकलते ही पहले शब जो अडविंद केजरिवाल जी के थे जन्ता के लिए उन्होंने खास हिदायत दी है और बताया है कि आज से वो एक नई फैक्टरी का निर्वान करने जा रहे हैं दिल्ली सीलमपुर में जो की दरवाजे की कुंडी और कुंडियां बनाएगी और ये जन्ता में फ्री माटे जाएंगे जिहां ये विशेश खबर हमें उनके सूत्रों से पता चली है तो रुक करते हैं दूसरी खबर की ओर दूसरी खबर के नुसार आज सुभा सुभा मम्मी सौनिया गांधी बरसी अपने बेटे प्यारे बेटे राहुल गांधी पर जिहां वो अपनी गल्फरेंड शिनाई में जो चीन में जो शिनाई में उनकी गल्फरेंड रहती है चा चिमा उसे बात कर रहे थे हैं बात करते करते हैं वो जिद्ध करने लगे कि मैं फोन पर तुम से ज्यादा देर बात शिंगाई में जॉब करती है, आईटी सेक्टर से है, मम्मी सोनिया ने आओ देखाना ताओ और चाची बाओ का फोन कारते हुए चार लगा दिये राहुल गांधी पर, और वादा लिया कि तुम पार्टी की कामों में ध्यान दोगे, इसी तरह से हसी मजाग करते रहते हो, कब अब उन्हें समझ में नहीं आ रहा है, आगे क्या करना चाहिए, वो किस तरह से नीती बनाए, क्या करें, जिसके लिए उन्होंने एक राय लेने के लिए भारत में फोन मिलाया सिद्धू को, सिद्धू ने कहा, मेरे दोस्त मैं हमेशा तुमारे साथ हूँ, और गाना गाकर उन्हें बताया, बनी चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा, जी हाँ, इस गाने के साथ मुलाकात आगे बढ़ी, फोन पर, और उन्हें पूछा हमें आगे क्या करना चाहिए, कुल में ले आकर, विशेश सूत्रों से जो हमें पता चला है, अब इमरा से हाजर होंगी, जब तक आप सुनते रहिए, रेडियो हिंदुस्तान